सबी को डॉक्टर राजीव रंजन का नमस्कार दोस्तों क्या आपके घुटने में दर्द होता है? क्या आपके घुटने में अचानक से सूजन आ गई है? क्या आपको चलने पे कट-कट की आवाज होती है? क्या आप चल नहीं पा रहे हैं गुटनों में धर्द के कारण अगर ऐसा समस्या है तो इस वीडियो को देखिए जरूर क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि गुटनों में कौन-कौन सी बीमारियों के कारण तकलिफे आती है और गठीया सकता है और घुटनों में saas ऑर इसके बाद बोन चिपक जाता है और बोन में घिसन आने लगती है सो यह एजिंग की बिमारी है लेकिन एजिंग के अलावा धीरे-धीरे पहले भी आती है आजकल यंग एज में मिडिल एज में ऑस्टियो अर्थराइटीस देखा जा रहा है स्पोर्ट्स इंजूरी कोई ट्राउमा हो गया कोई एक्सिडेंट हो गया उसके बाद भी घुटने में ऑस्टियो अर्थराइटीस दूसरा जो इंपॉर्टेंट कारण हम देखते हैं वह देखते हैं रूमेट्वाइड अर्थराइटीस एक आटो इमीन बिमारी है जहां इम में और मीडिलेज में देखते हैं 20-40 साल के लोगों में देखते हैं वह एंकाइलोजींग स्पॉंडाइलाइटीस एक कमर की गठिया बिमारी है लेकिन इसके साथ-साथ आपके घुटने में आपके एंकल में आपके कूले में भी गठिया हो सकता है जो फूर्थ इंपॉर् अगला जो इंपॉर्टेंट कारण हम देखते हैं वह क्रिस्टल के कारण क्रिस्टल मतलब यूरिक ऐसिड का क्रिस्टल या कैल्सियम फॉस्पेट डाई हाइड्रेट हम बोलते हैं इसका क्रिस्टल भी अगर जोडों में जम जाय तो अचानक से दर्द और सूजन हो सकता है अगला जो इंपॉर्टेंट कारण हम देखते हैं वो रियक्ति वर्ट प्राइटी जहां अचानक से आपके सरीन में कहीं पे शाप में लैक्रिन में या गले में इंफेक्शन होता है और उसके कारण घुटने में दर्द और सूजन बहुत जादा हो सकता है तो यह मोस्ट इ लाइक करें इस मेरे इस मेटग्राम चैनल को सब्सक्राइब करें इस चैनल पर मैं अर्थराइटीस और इमीन डिजीज और मेडिकल इंफोर्मेशन जो भी साइंटिफिक होता है जो भी फैक्ट्स होते हैं आपके सामने सरल भासा में लाता हूं धन्यबाद दोश्तों नमस करें